Hello friends, very very good morning. और सुबह के बजे हैं ठीक छः, तो ये है फ्राइडे वाला दिन। और इतना ज़्यादा कोहरा हो रहा था क्योंकि आप सबको मालूम ही है कि ना बारिश बहुत हो रही है, ठंडा मौसम सा हो गया है। और यहाँ पर जो है ना सुबह के टाइम जब मैं उठी ना तो कोहरा मैंने देखा, तो देख के ही ना मतलब मुझे यकीन नहीं हो रहा था कि ना मई में कोहरा देखने को मिला है, नहीं तो कहाँ इतनी गर्मी होती है इस टाइम पर बहुत ही ज़्यादा। बट ठंडा वाला मौसम बहुत ज़्यादा हो गया था आज। तो मैं अपने हस्बैंड को कह रही थी कि आरना को स्कूल भेजना है या नहीं, तो उन्होंने बोला कि आरना की है आज छुट्टी क्योंकि बुद्ध पूर्णिमा है। अच्छा, यहाँ पर जो है ना युवान जो है था वो सोकर उठ गया था और वो उसको पता चल गया कि यहाँ पर जो है ना मैंने कैमरा लगाया हुआ है, तो वो देख रहा था। उसे मालूम चल जाता है कि कैमरा जो है वो यहाँ पे रखा हुआ है। और आज जो है ना मुझे अपने काम जो है ना बहुत सारे जल्दी जल्दी भी ख़त्म करने हैं और मुझे बाहर के भी काम हैं वो भी मुझे निपटाने हैं। तो बस अभी युवान को सुलाकर आई थी, थोड़ी सी मेरी भी आँख लग गई क्योंकि जब वैसे तो उठी थी अपने टाइम पर ही, बट क्या होता है ना जब मुझे मालूम चला कि आज छुट्टी है तो फिर थोड़ा सा और मैं सो गई। जब मैं सोकर उठी तो देखा कि दूध वगैरह सब आ गई थी और बस आ गई किचन में आई, फटाफट से दूध मैंने बॉईल करने के लिए रखा है। इतनी देर में जो है ना आरना भी उठ गई थी और मैंने बोला आरना को कि आज तुम मत नहाओ क्योंकि उसकी आदत हो गई है कि सुबह सुबह उठते ही ना वो नहा लेती है। स्कूल जाती है तो स्कूल जो है ना मैं उसको नहला कर ही भेजती हूँ, वैसे नहीं भेजती उसको क्योंकि अच्छा नहीं लगता है। और गर्मी भी वैसे तो खैर ठंडा मौसम है बट कभी-कभी ऐसा होता है कि बीच-बीच में गर्मी लगती रहती है क्योंकि पंखे चलते हैं इसलिए। अच्छा, अभी फटाफट से लगा लेते हैं रात के जो बर्तन हैं वो। और आज जो है ना मुझे, हाँ मैं आपको बता रही थी ना कि आज मुझे जल्दी जल्दी काम भी करने हैं, बाहर के दो चार काम हैं वो भी मुझे निपटाने हैं। मैंने मैंने एक साड़ी जो है ना फी फॉल पीको पे दी हुई है तो वो भी मुझे लेकर आनी है। तो इतने सारे काम हैं अभी। अच्छा, अभी मैं बाहर आई हूँ, यहाँ पर रात को ना मैं रात को क्या है ना कि जल्दी सो गई थी तो कपड़े उतारना ही भूल गई। बट ये है कि सूख चुके हैं क्योंकि सुबह मैंने आपको कोहरा दिखाया था तो सूख चुके हैं, उसको भी अंदर लेकर जाते हैं। और उसके बाद जो है ना फिर मैं लगती हूँ अपने काम पर। आरना को और युवान को दोनों को मैंने जो है दूध दे दिया है। अच्छा, आपके पास जो है ना मेरा जो व्लॉग है ये वाला फ्राइडे का है और मैं तीन दिन बाद जो है ना मैं वीडियो को अपलोड कर रही हूँ क्योंकि मैं गई हुई थी मायके और वहाँ से आने के बाद जो है ना मैंने वीडियो को एडिट किया है, फिर जाके मैं इसको अपलोड कर रही हूँ क्योंकि टाइम नहीं मिल रहा था। और मैंने सोचा था कि ये वाला जो व्लॉग है वो मैं सैटरडे को आप सबके पास पहुँचा दूँगी, बट क्या है ना कि कहीं जब हम जाते हैं ना तो ऐसा लगता है कि काफ़ी टाइम बाद आए हैं तो क्यों ना थोड़ा सा टाइम स्पेंड कर लिया जाए, है ना। और बहुत लोग मिलते हैं तो अब शादी हो गई है तो पहले तो शादी से पहले हम नानी के यहाँ हर जगह जाते रहते थे, सबसे मिलते रहते थे, बट अब शादी हो गई तो फिर घर गृहस्थी में ही जो होते हैं ना हम बंद जाते हैं, तो फिर ऐसे कहीं निकलना ही नहीं हो पाता। और जैसे शादी हो गई, रिसेप्शन हो गया या फिर तीज त्योहार हो गए, तो उसी पे जो है ना मिलना होता है। अच्छा, तीज त्योहार पे क्या होता है, वो तो सिर्फ अपनी फैमिली में ही मिलना होता है, बट एक शादी और पार्टी ऐसा फंक्शन है जिसमें हम सबसे मिल सकते हैं। तो ये यही था कि ना नानी मतलब मेरे जो सबसे छोटे वाले मामा जी हैं उनके बेटे की थी शादी। शादी में मैं नहीं गए थे हम क्योंकि आरना का स्कूल था और फिर आ, क्या कहते हैं दिल्ली जाना मतलब ये होता है कि ना फिर आना जाना नहीं हो पाता है। अब हम गए हैं, शादी में गए हैं, तो फिर ऐसा लगता है दो दिन बाद फिर रिसेप्शन है, फिर वहाँ जाना पड़ेगा, है ना। और आना की छुट्टी नहीं थी, इस वजह से जो है ना हम शादी में नहीं गए। हमने सोचा कि चलो जब रिसेप्शन होगा तब जाएंगे, और रिसेप्शन था तो हम शनिवार का था तो हम गए थे फ्राइडे को घर। इसलिए मुझे जल्दी जल्दी काम करना है क्योंकि मुझे ना टाइम से पहले जो है ना अपने काम भी निपटाने हैं, बाहर के काम भी निपटाने हैं, इसलिए। अच्छा, अभी आना के स्कूल के कपड़े हैं वो सब धो रही हूँ, और थोड़े से कपड़े ना वाइट वाले जो होते हैं वो थोड़े से पीले पीले से हो जाते हैं तो अच्छे नहीं लगते हैं देखने में, इसलिए इसलिए मैंने अलग से उनको नील लगाया है, अलग से खंगाल कर उसको फिर जो है मैंने बाहर सुखाने के लिए डाल दिया। पूजा भी हो चुकी है फाइनली, और काम लगभग मेरा भी हुआ नहीं है, बस जो भी मेरा जो मोटा मोटा काम जिसे बोलते हैं ना वो मैंने कर लिया, जैसे कपड़े धोना और पूजा, बस इतना काम हुआ है।
गुड मॉर्निंग। आरना अभी उठकर आई है। युवान ऐसे देख रहा है ऊपर को कि मुझ मैं दिख जाऊं, मैं दिख जाऊं, मतलब कि उसको पता चल गया कि कैमरा ऑन हो गया। देखो ये रहा, अब दिख गया। <laughs> अब दिखा कैमरा, दिख गया।
थोड़ा बहुत
<laughs> और मैं नहा कर आ गई क्योंकि ना नहा कर सुबह सुबह नहा लो, पूजा हो जाए ना तो एक अच्छी सी फीलिंग आती है और घर पॉजिटिव हो जाता है पूजा करने से। इसलिए ना मैंने नहा लिया है, बट अभी काम कुछ नहीं हुआ है। कपड़े वॉश हो चुके हैं, बस उसको सुखाने के लिए जाना है। हाँ, और मैंने अभी तक कोई आपके कमेंट जो है ना रीड तो कर लिया है बट रिप्लाई नहीं किया है। क्या हो गया है बेटा? मैं पहले नाम ले लेती हूँ, नहीं तो मैं भूल जाऊंगी, मुझे याद आ गया है। तो सबसे पहले मैं नाम लेती हूँ, क्या नाम है, राधिका शर्मा जी। तो सॉरी, उनके बेटे का नाम रह जाता है, तो उनके बेटे का नाम है रेयांश, और वो मुझे ना इंस्टा पे फॉलो करते हैं, ठीक है। और एक है आयशा जी, क्या हो गया, उनका भी मेरे पास कमेंट आया था कि दीदी आप मेरी बेटी का नाम लेना, तो उनकी बेटी का नाम है आ, क्या नाम है, नहीं नहीं बेटा रेयांश नहीं है, मुझे याद है, अमायरा वो है, और बहुत ही प्यारा नाम है अमायरा।
मम्मी
और एक है, हाँ बेटा,
अब है ना एलकेजी में पढ़ती थी मैं अच्छी दोस्त हमारा।
आना कह रही है मेरे साथ ना एक एल के जी में एक फ्रेंड पढ़ती थी, उसका नाम भी अ, अमायरा है और मेरी बहुत अच्छी फ्रेंड है। हम्म। अच्छा, एक है Meena, Mamta Meena ji, thank you so much. और एक है आरती जी, आरती रे, आरती रे, ऐसे ये नाम है उनका। और अच्छा, एक मेरे पास मोनिका जी का मैसेज आया था, तो वो मुझसे कह रहे थे कि दीदी आप इलेक्ट्रोजन जो टू आता है, अभी तो मैंने पहला पार्ट पढ़ा पिलाया था, और इलेक्ट्रोजन टू जो है आप बच्चे को मतलब युवान को दोगे या नहीं दोगे? तो मैं दूंगी। मैं सोच रही हूँ कि ना इसको जो काउ मिल्क की ना आदत भी डाल देती हूँ, क्योंकि क्या है ना कि कभी-कभी ऐसा होता है कि इलेक्ट्रोजन ख़त्म हो जाता है, कभी ऐसा भी होता है कि नहीं मिल पाता, तो फिर हम बच्चों को क्या दें, है ना, और वो तो फिर भूखा ही रह जाएगा बेटा नहीं, तो इसलिए जो है ना मैं उसको आदत डा-, डाल रही हूँ उसकी। और एक और मेरे पास कमेंट आया था कि दीदी आप ना जो काउ मिल्क ना अभी मत दीजिए, और मतलब पाँच सौ एम एल मत तक मत दीजिए, उसके से कैल्शियम ज़्यादा बढ़ता है और आयरन उससे कम होता है, तो खून की कमी हो सकती है। तो मैं पाँच सौ एम एल तो नहीं देती हूँ, बहुत ही कम देती हूँ मैं। और अभी तो मैं जैसे मैंने आपको बताया कि दिन में मैं दो बार ही दे रही हूँ और थोड़ा ही दे रही हूँ, मैं ज़्यादा नहीं दे रही हूँ। बाकी जो है ना, अच्छा ये भी बहुत कमेंट आ रहा है कि दीदी आपने अपना बेबी आप, आपका दूध नहीं पीता है तो वो, हाँ मैं देख रही हूँ, मेरे पास ये भी बहुत कमेंट आ रहे हैं कि दीदी आपने अपना दूध नहीं देते हो, तो मैं अपना भी दूध देती हूँ उसको, जब भी पूरी रात तो जैसे बीच बीच में उठता रहता है तो अपना उसको अपना ही फीड करवाती हूँ, और दिन में भी तीन से चार बार जो है ना अपना फीड करवाती हूँ।
किया किया।
ऐसा नहीं है कि मैं बिल्कुल ही उसको जो है ना काउ मिल्क और फॉर्मा मिल्क पे ही मैंने उसको रख रखा है, मैं अपना भी देती हूँ। और कम से कम क्या है ना, मैं इसलिए थोड़ा सा कम कम करती जा रही हूँ क्योंकि ना आगे चल के क्या होता है ना कि बच्चे जो है ना आ, क्या बोलते हैं, आगे चल के ना बच्चे जो है ना दूध ना छोड़ते नहीं हैं।
दादू।
बहुत मुश्किल से हमारे आरना ने तीन साल तक पिया है इसने, और मुझे पता है जब बच्चे के दांत आने लग जाते हैं ना तो कितनी ज़्यादा परेशानी होती है, तो इसलिए मैं ना थोड़ा सा वो कर रही हूँ, हाँ धीरे धीरे करके ना इसकी आदत जो है ना थोड़ा सा मैं कम कर रही हूँ, ताकि ये ना जल्दी भी छोड़ दे।
दादू।
वैसे तो मेरा था कि मैं सिक्स मंथ के बाद जो है ना बहुत कम कर दूँगी, बट इसके पापा कह रहे हैं अभी सात मंथ, सात आठ महीने रुक जाओ, उसके बाद फिर ना थोड़ा धीरे धीरे कम करते रहना, क्योंकि इतने कम से कम एक साल तक जो है ना बच्चा पीना चाहिए, उसके बाद जो है ना फिर थोड़ी सी परेशानी हो जाती है, बच्चा काटने लग जाता है, इसलिए। ठीक है, बाकी मैं जा रही हूँ चाय बनाने के लिए। अगर हाँ, और एक और चीज़ अभी आरना बैठी है, मैं नहीं शेयर कर पाऊँगी अभी, क्योंकि आरना से थोड़ा सा मुझे बचा बस अभी थोड़ा, अरे कुछ नहीं बेटा।
बताना
हाँ तो मैं कह रही थी मैं जा रही हूँ चाय बनाने के लिए क्योंकि भूख लग रही है, पूजा हो चुकी है और जल्दी जल्दी काम मुझे ख़त्म करना है। मार्केट के भी दो चार काम है मुझे वो निपटाने हैं, इसलिए। ठीक है।
मैं आप फिर मार्केट जाओगी?
हाँ बेटा। हाँ अरे मैंने बाल मैंने ना हेयर वॉश नहीं किया है मैंने।
मैं मैं आप मार्केट जाओगी ना?
हाँ बेटा ठीक है,
फिर फिर मैं भी चलूँगी। फिर आप मार्केट से जाने मैं पार्क जाऊँगी।
इसको तो बस ये है। हाँ तो मैं कह रही थी कि मैंने ना हेयर वॉश नहीं किया है क्योंकि मुझे ना कलर लगाना था बालों में और मुझे ना बालों की कटिंग करवानी है, थोड़ा सा ना हेयर स्टाइल थोड़ा सा चेंज करना है, बट मैं नहीं कर सकती। मेरे पास आया था कमेंट, मैं नहीं कर सकती जब तक युवान का मुंडन नहीं हो जाएगा, मैं कुछ नहीं कर सकती। मेरा मेहंदी लगाने का इतना ज़्यादा मन करता है, मैं वो भी नहीं लगा सकती। आज मुझे कलर लगाना है तो मैं कलर लेकर आऊँगी फिर लगाऊंगी, इसलिए मैंने हेयर वॉश नहीं किया है। अच्छा बातें बहुत ज़्यादा हो गई, मैं जा रही हूँ चाय बनाने के लिए। आना बेटा, पापा को उठा कर आओ, बोलो पापा मम्मा चाय बनाने जा रही हैं, आओ उठ जाओ। और युवान जी आप क्या कर लो, छू छू कर लिया आपने? ये सुसु करके बैठा हुआ है देखो। ओ ओ <laughs> चलो भाई मैं मिलूंगी थोड़ी देर में।
तो आप सबके मैंने नाम भी ले लिए हैं और मैंने जो है ना आप सबके कमेंट अभी जो रह गए हैं वो उनको रीड नहीं किया है, ना ही मैंने रिप्लाई किया है क्योंकि गई हुई थी तो वहाँ मैं बिज़ी थी इसलिए। अच्छा अभी मैं जल्दी जल्दी जो आज जो कपड़े वॉश किए थे उसको वो सूख चुके हैं, तो सारा काम जो है ना मतलब जाने से पहले जो है ना मैं घर के सारे काम निपटा के जाऊंगी, एक भी काम छोड़कर नहीं जाऊंगी। जैसे कि ये कपड़े की तह लगा के रखना, और अभी जो है मुझे पैकिंग भी करनी है कि कौन से कपड़े लेकर जाने हैं। सबसे ज़्यादा वैसे कोई हम जा इतनी दिनों के लिए नहीं रहे हैं, सिर्फ संडे को वापस आ जाएंगे, तो दो दिन के कपड़े रखने हैं। अच्छा दो दिन के कपड़े भी क्या होते हैं ना कि युवान अभी छोटा है तो उसके एक्स्ट्रा कपड़े रखने पड़ते हैं, और बैग हम लेकर जाते हैं दो, और वहाँ से जब वापस आते हैं तो हो जाते हैं तीन, तीन तो हो ही जाते हैं क्योंकि पहले के भी कपड़े रह जाते हैं कभी, और इसलिए है ना। तो अभी मुझे ना किचन के भी थोड़े बहुत काम निपटा लेती हूँ। जो दूध लेकर आए थे उसको भी उबाल के जो है ना मैं रख दूँगी, ताकि अगर हम रात को आए युवान को भूख लगे तो उसको जो बस दूध को गर्म करके रख दूँगी, फिर फट जाएगा, फिर क्या फ़ायदा। फिर अभी सारे बर्तन को भी लगा दूँगी, सारी किचन को अच्छे से क्लीन करके फिर हम निकल जाएंगे घर के लिए। और शाम को ही हम निकल गए थे, वैसे प्लान था कि थोड़ा सा जल्दी निकलेंगे, बट अब बाहर के भी काम थे, पता है मुझे बालों में वो भी लगाना था कलर, तो वो भी रह गया, तो घर जाके लगाऊंगी, अभी टाइम नहीं हो पा, मिल पाया इसलिए। तो बाल बाल भी, और फिर सैटरडे है तो उस दिन तो मैं वॉश नहीं कर पाऊँगी। तो चलिए फटाफट से काम करते हैं, फिर निकलते हैं घर के लिए। और बहुत अच्छा लगता है जब मायके से जब घर आओ ना तो घर जो है ना साफ़ सुथरा मिलता है, कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अभी मैं युवान की जो है ना बॉटल वगैरह सब रख रही हूँ क्योंकि वो दूध भी पी रहा है और सेरेलैक्स भी खा रहा है इसलिए। अच्छा सेरेलैक्स से याद आया कि आप सब एक कमेंट आया था कि मेरी बेबी के ना सेरेलैक्स खाने से ना
पेट लूज मोशन हो गए हैं। तो अगर हो रहे हैं तो प्लीज़ मत खिलाइए क्योंकि बेबी पचा नहीं पा रहा होगा इसलिए। चलिए अब हम निकलते हैं घर के लिए और मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर और गुड नाइट।